अभिक्षमता और लोक सेवक के लिए आधारभूत योग्यताएं, आज इन दो टॉपिक पर अपन चर्चा करेंगे दोस्तों। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग मुख्य परीक्षा 2022-23 में सामान्य अध्ययन 4 में महत्वपूर्ण ये जो टॉपिक है जिसका नाम है अभिक्षमता, इसके साथ साथ में और भी इसमें टॉपिक जुड़े हुए हैं जिसको हम यहाँ पर इंगित कर रहे हैं यूनिट 2.4 से। ठीक है, क्लास की यदि मैं संख्या की बात करूं दोस्तों तो ये 28वीं क्लास है। इसके पहले 27 क्लासें जो हैं वो अपलोड हो चुकी हैं, जो आपके बेहद काम की हैं, उनको आप लोग जरूर देखिएगा। जिसमें क्रमशः शुरुआत की जो क्लास है वो दर्शन पे हैं, यानी Philosophy पे हैं, किन की क्या क्या Philosophy रही और इन्हीं से संबंधित क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद हमने उसमें क्रमशः देखा था मनोवृत्ति को, पूर्वाग्रह को, विभेद को, रूढ़िवादिताओं को, इन सबको हमने देख लिया अच्छे से। अब आज हम चर्चा करेंगे अभिक्षमता लोक सेवक के लिए आधारभूत योग्यताएं। तो सबसे पहले तो यह जानना जरूरी है कि अभिक्षमता कहते किसके लिए है। अब ये जो अभिक्षमता है दोस्तों, पहले इसको हम उदाहरण से समझेंगे। उसके पहले अपन हर बार की तरह देख लेते हैं कि इसमें हमें पढ़ना क्या क्या है, यानी कि इसकी विषय वस्तु क्या है। तो विषय वस्तु में हम अभिक्षमता को सबसे पहले समझेंगे। ठीक है, अभिक्षमता की परिभाषाएं समझेंगे, अभिक्षमता के आधारभूत मूल्य समझेंगे, अभिक्षमता की विशेषताएं समझेंगे, अभिक्षमता के प्रकार देखेंगे, अभिक्षमता का परीक्षण और परीक्षण की विधियां, यानी कि किसी की अभिक्षमता को कैसे नापा जा सकता है, वो कौन-कौन सी विधियां हैं, कौन-कौन से स्केल हैं, सिविल सेवा हेतु अभिक्षमता एवं उनके प्रशिक्षण के उपाय, सिविल सेवा के लिए आधारभूत मूल्य योग्यताएं। तो ये जो 8 चीजें हैं इस पर हमको फोकस करना है। इसी के बाद दोस्तों ये जो यूनिट है 2.4, इसी में क्या-क्या आएगा। जब हम इसके थोड़े और आगे जाते हैं तो सिविल सेवकों से और भी ऐसी योग्यताएं होती हैं जिनकी अपेक्षा की जाती है, जिनमें मुख्यतः क्या-क्या आता है अगर देखा जाए तो उनमें आता है सत्यनिष्ठा। सत्यनिष्ठा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि मैं एक शब्द में कहना चाहूं आपसे कि पूरे Ethics में जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है वो यही है सत्यनिष्ठा। और सत्यनिष्ठा महत्वपूर्ण तो है ही, साथ-साथ ये लोक सेवक के लिए भी और वैसे मामलों में भी, व्यक्तिगत मामलों में भी, व्यवहारिक मामलों में भी इससे ऊपर की चीज या इससे ऊंची चीज फिर कुछ हो नहीं सकती नैतिक मामलों के आधार पर। यदि हम नैतिकता की बात करते हैं, अच्छाई की बात करते हैं, तो सत्यनिष्ठा सबसे चरम पर होती है। क्या होती है सत्यनिष्ठा, वो अपन जब सत्यनिष्ठा पर आएंगे तो चर्चा करेंगे। सत्यनिष्ठा के अलावा फिर जब हम और आगे बढ़ेंगे तो इसी में हम फिर क्या देखेंगे, सत्यनिष्ठा के बाद हम देखेंगे समानुभूति। समानुभूति, जब समानुभूति देखेंगे तो साथ साथ में सहानुभूति भी चलेगी। सहानुभूति आपके कोर्स में दोस्तों समानुभूति का बहुत ही ज्यादा महत्व है। सहानुभूति साथ साथ में चलती है, दोनों क्या है जब आएंगे तो देखेंगे। फिर आता है इसमें वस्तुनिष्ठता। वस्तुनिष्ठता, वस्तुनिष्ठता के बाद में जब हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो इसमें आ जाती है सहिष्णुता। फिर इसमें आ जाता है अनामिता, अनामिकता। फिर एक और आ जाता है कमजोर वर्गों के प्रति कम करुणा, कमजोर वर्गों के प्रति दया या करुणा। ये लिखने का दोस्तों मेरा उद्देश्य ये है ताकि आप समझ पाएं कि जो यूनिट 2.4 है उसमें हमें क्या-क्या पढ़ना है। आज तो हम देखेंगे अभिक्षमता और साथ-साथ में सिविल सेवक जो हैं, लोक सेवक जो हैं, उनको क्या-क्या कार्य करना चाहिए। तो सबसे पहले अभिक्षमता और बाकी इस चीज को समझेंगे। इसके बाद जो आएंगी क्रमशः 2, 3 या 4 पार्ट में भी आएगा ये जो पूरा टॉपिक है, उसमें हम देखेंगे मुख्यतः सत्यनिष्ठा को, समानुभूति को, वस्तुनिष्ठता को, सहिष्णुता को, अनामिकता को, कमजोर वर्गों के प्रति दया करना। इसके अलावा कुछ और भी ऐसे गुण होते हैं, कुछ योग्यताएं होती हैं जो एक सिविल सेवकों से अपेक्षा की जाती हैं कि ये आप में होनी चाहिए। ठीक है, तो इन सबको हमको इसी में पढ़ना है। अब इनको पढ़ने में यदि हम देखें दोस्तों तो ये जो जितनी भी चीजें हैं ये एक दूसरे की ऐसा लगती है कि पर्यायवाची टाइप है, समानार्थी हैं, पर हमको यही समझना है कि ये पर्यायवाची नहीं है। hindi में यदि दो पर्यायवाची आ रहे हैं तो वो पर्यायवाची हो सकते हैं, पर उनका व्यक्तिगत मतलब कुछ अलग है। और यदि दो अलग शब्द हैं तो फिर वो दो हैं, वो एक नहीं है, है ना। तो जब हम किसी का पर्यायवाची कहते हैं तो ये साथ में कहना ज्यादा उचित होता है कि हाँ लगभग इसके जैसा, लगभग इसके जैसा, पर पूर्णता वो हो जाता है ऐसा नहीं। इन्हीं दोनों के अंतर को समझना ही सबसे ज्यादा Ethics में जरूरी है। जैसे कि समानुभूति तो सहानुभूति, जब आप पढ़ेंगे या आपने अभी नहीं पढ़ रखा है या शायद पढ़ भी रखा होगा तो आप समानुभूति और सहानुभूति में अंतर बहुत ही बारीक तरीके से करने में अपने आप को असहज मानते होंगे। आप सोचते होंगे कि यार ये अंतर कैसे निकालें इन दोनों में अंतर। तो यही चीज जो है इसी में हमें अपनी समझ को विकसित करना है कि इनमें किस तरीके से अंतर होते हैं। अंतर निकालने का सबसे आसान तरीका होता है उसको व्यवहार में लाना।
अब व्यवहार में हम कैसे लाएंगे? हो सकता है हमारे सामने परिस्थितियां नहीं हो, तो अपने मन में उदाहरणों को देखें, उदाहरणों से समझें, वहीं पर इनमें अंतर आता है। चलिए, तो ये हमको पढ़ना है। क्यों पढ़ना है ये भी हम समझ गए, क्योंकि इनमें बारीक सा अंतर होता है। सब लगभग एक जैसे होते हैं, पर सबका अपना अपना एक तरीके से अलग वजूद है और सबकी अपनी अपनी परिभाषा है और एक दूसरे से अलग है। किस तरीके से वो सब अपन आगे चल के इसमें देखेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और उससे ज्यादा ये रोचक भी, क्योंकि इसको पढ़ने में जब आप उदाहरणों को देखेंगे तो अलग ही मजा आएगा। ठीक है, तो आज हम अभिक्षमता पर चर्चा करते हैं। अब अभिक्षमता की मैं विषय वस्तु को खोलूं उसके पहले हम समझ लेते हैं अभिक्षमता है क्या। यहां पर मैं डालता हूं या लिखता हूं अभिक्षमता। english में यदि इसको हम देखें तो इसको कहा जाता है aptitude, है ना, अभिक्षमता। ये इसका english अनुवाद है अभिक्षमता। शब्द की यदि मैं बात करूं तो अभि का मतलब होता है विशेष, और क्षमता का जो मतलब होता है वो मतलब होता है सामर्थ्य। विशेष सामर्थ्य, या एक तरीके से कह सकते हैं सामर्थ्य की जगह योग्यता। मतलब इसका क्या होगा, विशिष्ट योग्यता, विशिष्ट योग्यता। ये तो हो गया इसका शाब्दिक अर्थ। अब एक उदाहरण से समझते हैं कि क्या है अभिक्षमता। आप ऐसा समझिए कि ये एक ग्राउंड है, यहां पर बहुत सारे बच्चे लोग खेल रहे हैं। जब ये उदाहरण आपको अभी बीच में आएगा तो समझ में आएगा कि हाँ, ये हमने पहले सुन रखा है, और यहीं से आप समझ पाएंगे कि अभिक्षमता किसे कहते हैं। उदाहरण बहुत सारे हैं। इस उदाहरण में कुछ देर के लिए आप समझ लीजिए कि ये बच्चे सब लोग यहाँ खेल रहे हैं। खेल इस तरीके से हो रहा है कि बीच में एक व्यक्ति बैठा हुआ है, बच्चा है, वो भी बच्चा ही है, इन्हीं के जैसा है, और वो बच्चा इन सब लोगों को कहीं ना कहीं कुछ उपदेश दे रहा है। देखने में सामने से ऐसा प्रतीत हो रहा है कि कहीं ना कहीं ये व्यक्ति जो है ये राजा बना हुआ है और ये जितने हैं ये इनकी प्रजा है, कोई मंत्री है, कोई कुछ है, पर ये व्यक्ति यहाँ पर राजा बना हुआ है। व्यक्ति से मेरा मतलब है वो बच्चा ही है उस समय पर, और वो इन सबको क्या दे रहा है, अपने उपदेश दे रहा है, कैसे काम करना चाहिए, कैसे क्या नहीं करना चाहिए। इसी समय पर एक व्यक्ति यहां से चलकर आ रहा है जो कि एक वरिष्ठ नागरिक है, समझदार व्यक्ति है। ये व्यक्ति देखता है इस लड़के को, इस लड़के को देखकर इसको ऐसा लगता है कि इसको अपने साथ में ले जाना चाहिए।
क्योंकि वो उसकी योग्यता से प्रभावित हो गया कि यार ये एक छोटा सा बच्चा है और देख रहा है सबको और सबको एक तरीके से संबोधित कर रहा है, सबको बता रहा है क्या कार्य करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो इस इंसान ने कुछ इसके अंदर गुण देखे, वो जो गुण देखे हैं दरअसल वही अभिक्षमता है। अब जब इस व्यक्ति ने वो गुण देखे तो ये व्यक्ति इस लड़के के पास जाता और कहता है कि आप मेरे संग में चलो, मैं आपको बड़ी अच्छा स्कूली शिक्षा दूंगा, आपको शिक्षा मिलेगी, है ना, और आप मेरे साथ में चलो। तो जो बच्चा है वो कहता है कि मैं ऐसे नहीं चल सकता, आपको मेरी माँ से मिलना पड़ेगा, आप मेरी माँ के पास में जाएं और अगर माँ बोल देती है तो मैं आ जाऊंगा आपके साथ में। तो ये फिर इनकी माँ से मिलते हैं। चूंकि ये जो बच्चा है वो गरीब बच्चा है, तो उसकी माँ ने भी मन में सोचा कि चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बच्चे की जो शिक्षा दीक्षा है वो हो जाएगी और यहाँ भी गरीबी बहुत ज्यादा चल रही है, बच्चे को भेज दो। फिर ये व्यक्ति इस बच्चे को ले जाते हैं और कालांतर में यही बच्चा चंद्रगुप्त मौर्य बनता है। क्या बनता है? चंद्रगुप्त मौर्य। ये जो चंद्रगुप्त मौर्य है, यही चंद्रगुप्त मौर्य आगे चलकर महान चंद्रगुप्त मौर्य कहलाता है, जिसने भारत को एक राष्ट्र में बांधने का प्रयास किया और सफल हुआ और अंततः नंद वंश की जो संस्था थी या नंद वंश का जो साम्राज्य था उसको उखाड़ फेंका। अब आप समझने का प्रयास करिएगा कि ये जो व्यक्ति थे इनका नाम था चाणक्य। इनको आप जानते हैं कौटिल्य नाम से, इनको विष्णुगुप्त भी कहा जाता है। अब ये जो चाणक्य हैं, इन्होंने कुछ ऐसी विशेष योग्यता या कोई एक विशेष बात इस व्यक्ति के अंदर देखी, इस बच्चे के अंदर देखी और उसको पर्याप्त ट्रेनिंग दी, पर्याप्त प्रशिक्षण दिया और प्रशिक्षण देने के बाद उसको एक राजा बनाया और वो राजा अपने कामों में सफल भी हुआ। तो जो विशिष्ट योग्यता इस चाणक्य के द्वारा इस छोटे से बच्चे में देखी गई, उसी को अभिक्षमता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अभिक्षमता। अब आप यहां से समझ पा रहे होंगे कि अभिक्षमता क्या है। आप शायद इसके पहले अभिक्षमता को कुछ और समझते हो, पर अभिक्षमता दरअसल व्यक्ति के अंदर कोई एक ऐसी विशिष्ट योग्यता होती है जिसके माध्यम से या जिसके, जिसको साधन के रूप में प्रयोग करने के बाद यदि उसको उचित प्रशिक्षण दिया जाता है या उसके पास में अच्छे से ट्रेनिंग दी जाती है तो भावी समय के लिए, भविष्य के लिए वो उसमें बहुत अच्छा कर सकता है, ऐसा अनुमान पहले से लगा लिया जाता है। तो यही अभिक्षमता कहलाती है। चलिए, ये तो एक उदाहरण हो गया, हम दूसरे उदाहरण को समझते हैं। अब दूसरे उदाहरण को हम महाभारत से उठाते हैं। महाभारत काल में आप लोगों ने देखा होगा कि <clears throat> जब वो वाली कहानी आती है जिसमें अर्जुन है, अर्जुन के साथ साथ में और भी अन्य शिष्य हैं, जब ये लोग निशाना साधते हैं किस पर? चिड़िया पर। तो चिड़िया पर निशाना साधते समय जो द्रोणाचार्य हैं, द्रोणाचार्य पूछते हैं, तो मान लीजिए हम मान लेते हैं ये अर्जुन है ये भीम है, भीम को और दुर्योधन को हम साथ में रख लेते हैं, ठीक है। और कुछ समय के बाद यहां पर एकलव्य है तो इसको हम ई से संबोधित कर देते हैं, ठीक है। और बाद में यहां पर कर्ण भी आता है। अब इन सब चीजों से हम समझते हैं। तो ये कौन है? मान लीजिए ये अर्जुन है। तो जब ये निशाना लगा रहा होता है तो अर्जुन क्या बोलता है? पहले तो भीम और ये जो दुर्योधन है, ये दोनों है। भीम और दुर्योधन को महाभारत में तीक्ष्ण बुद्धि के लिए नहीं जाना जाता, इनको जाना जाता है एक तरीके से युद्ध के लिए, जैसे मल्ल युद्ध करना, गदा युद्ध करना। तो यहां पर एकाग्रता की आवश्यकता नहीं पड़ती, यहां पर भुजाओं की ताकत है ना, गदे की ताकत, पूरे शरीर की ताकत की आवश्यकता पड़ती है। पर जो धनुर्विद्या होती है उसके लिए मुख्यतः मन का एकाग्र होना और लक्ष्य साधना, इन चीजों की आवश्यकता पड़ती है। तो जब उनसे पूछा जाता है तो वो क्या बोलता है अर्जुन, यदि इनकी बात की जाए तो ये लोग दोनों ये बोलेंगे कि या हमें पक्षी दिखाई दे रहा है, आसपास पेड़ पौधे दिखाई दे रहे हैं, बाकी बहुत सारे थे, नकुल थे, सहदेव थे, सबने अपना अलग अलग आंसर दिया। लेकिन जो अर्जुन है, अर्जुन वहां पर यह कहता है कि मुझे सिर्फ चिड़िया की आंख दिखाई दे रही है। तब द्रोणाचार्य के द्वारा कहा जाता है कि द्रोणाचार्य ने इसी समय पर जब उसने कहा कि उनको सिर्फ अर्जुन की जो आंख है वो आंख दिखाई दे रही है, तो ये इसके अंदर एक विशिष्ट क्षमता थी धनुर्विद्या को सीखने की। फिर ठीक है, द्रोणाचार्य कहते हैं आप लक्ष्य साध रहे हैं, तीर छोड़ दीजिए, और तीर जाता है और सीधा निशाने पर लग जाता है। तो उसके अंदर कुछ एक विशिष्ट योग्यता थी। किसकी योग्यता थी वो विशिष्ट? अपने आप पहले से ही है, चाहे उसको एकाग्रता कह लें, मन की चंचलता को रोक देना कह लें, तो वो विशिष्ट योग्यता को आगे प्रशिक्षण देकर द्रोणाचार्य ने अर्जुन को विश्व का सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर बनाया। क्या बनाया? विश्व का सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर। ठीक, अब आप समझ गए कि यही होती है अभिक्षमता। अब भैया देख लेते हैं एकलव्य को। आपने देखा होगा महाभारत में एकलव्य कुछ समय के पश्चात गुरु द्रोण के पास आते हैं। एकलव्य का अगर देखा जाए जो व्यक्तित्व है बहुत समर्पण वाला है, वो अपने गुरु के प्रति बहुत ज्यादा समर्पित है। एकलव्य जब आते हैं तो एकलव्य आने से पहले उनके कुत्ते, जो द्रोणाचार्य है, उनके कुत्ते के पूरे मुंह में बाण भर देते हैं, और जो बाण उनके मुंह में भरते हैं तो उन बाणों से कुत्ता बिल्कुल भी घायल नहीं होता। लेकिन बाण इस तरीके से उसने फिट किए कि कुत्ता बोल भी नहीं पा रहा है। इस प्रतिभा को देखकर द्रोणाचार्य के मन में लगा कि ये कौन आ गया, क्योंकि द्रोणाचार्य पहले से ही ये घोषणा कर चुके होते हैं कि अर्जुन विश्व का धनुर्धर है या सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर है। तो अब चूंकि एकलव्य आ गया, और एकलव्य यदि आ गया है तो भविष्य में इसके लिए चुनौती खड़ा कर सकता है, कर सकता है ना, इसलिए फिर एकलव्य से वो अंगूठा मांग लेते हैं। ये एक अलग कहानी है, मैं उसमें जाना नहीं चाहता। यहां पर यह समझाने के लिए, तो एकलव्य के अंदर भी कुछ एक ऐसी प्रतिभा थी जो उसको यदि सही प्रशिक्षण मिलता तो वो उसमें अपना विशेष एक तरीके से समर्पण करके और आगे बेहतरीन कर सकता था, कर सकता था। हम एक पहले से ही उसके मामले में एक कल्पना कर सकते थे, जो कल्पना द्रोणाचार्य ने कर ली। द्रोणाचार्य ने क्या कल्पना कर ली? उन्होंने ये कल्पना कर ली कि यदि इसको उचित प्रशिक्षण मिल गया तो ये विश्व का धनुर्धर बन जाएगा और मेरी बात कट जाएगी, अर्जुन को भी पीछे छोड़ देगा। तो उन्होंने जिस बात को समझा भविष्य के लिए, तो क्या हो गया, वही अभिक्षमता थी। तो अभिक्षमता को यहां से एक चीज और समझ लेना, क्योंकि ये अभी आगे आने वाले हैं, कि जो अभिक्षमता है वो भावी या भविष्य की बात को भी दर्शाती है। ये वर्तमान स्थिति में नहीं, ये वर्तमान स्थिति में उस क्षमता को देखकर भविष्य में ये क्या-क्या कर सकता है इसको भी दर्शाती है। ये क्या है? अभिक्षमता है। अब हम तीसरे को उठाते हैं। तीसरा जो है वो है कर्ण। अब कर्ण के साथ क्या होता है? कर्ण जब आता है द्रोणाचार्य के पास में और कहता है कि हमको आपसे शिक्षा लेनी है, पर द्रोणाचार्य देख लेते हैं कि यार अभिक्षमता तो इसके अंदर भी है, तो वो इसके लिए मना कर देते हैं। कारण इसका ये बोल देते हैं कि तुम सूत पुत्र हो और सूत पुत्र के लिए इस शिक्षा को नहीं दिया जाता। ये जो शिक्षा है वो ब्राह्मणों के लिए है और एक तरीके से क्षत्रियों के लिए है, तो उसको वो शिक्षा नहीं दी जाती। लेकिन चूंकि द्रोणाचार्य इस बात को जानते हैं कि इसके अंदर भी कुछ ऐसी विशिष्ट योग्यता है कि यदि इसको सही से धनुर्विद्या दे दी गई तो अर्जुन को पीछे छोड़ देगा। और हम देखते हैं कि कर्ण कुछ समय के पश्चात दूसरे गुरु परशुराम के पास जाता है, झूठ बोल देता है, वो एक अलग मैटर है, लेकिन वो उस अभिक्षमता को विकसित करता है और निश्चित तौर पर महाभारत में जब हम देखते हैं तो महाभारत में वो अर्जुन से बड़ा योद्धा देखने में या साबित होने में बिल्कुल लगता है। और, और इसमें कोई दो राय नहीं कि यदि कृष्ण अर्जुन के साथ में नहीं होते तो ये कर्ण को कभी नहीं हरा पाते। ठीक, तो ये भी कर्ण के अंदर क्या थी? अभिक्षमता, जिसको द्रोणाचार्य ने देख लिया था, लेकिन उनको मालूम था कि यदि इसके लिए मैंने शिक्षित कर दिया तो शिक्षित के बाद ये अर्जुन को पीछे छोड़ देगा और मेरी जो बात है वो कट जाएगी। तो ये क्या था? अभिक्षमता। ये तीनों जो मैंने आपको उदाहरण दिए हैं, इन उदाहरणों का मेरा सीधा सा मतलब था कि आप अभिक्षमता को समझ पाएं। अभिक्षमता एक अमूर्त संज्ञा होती है। अमूर्त संज्ञा का मतलब होता है एक तरीके से देखा जाए कि जिसकी कोई साकार, कोई एक तरीके से हम कल्पना नहीं है, पर ये व्यक्ति के अंदर है। कुछ विशेष प्रशिक्षण मिल जाए, ट्रेनिंग मिल जाए, हल्का सा कोई हाथ लगा दे या कुछ कर दे तो वो विशेष कर सकता है। थोड़ा और हम एक दो उदाहरणों से इसको समझ लेते हैं। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, अभी आप जिस उम्र पे होंगे, आपकी उम्र के साथ साथ में बहुत सारे ऐसे व्यक्ति होंगे जिन लोगों ने अलग-अलग रास्ते चुन लिए होंगे। हो सकता है आप अभी इस समय पर जो सिविल सर्विस है इसकी तैयारी कर रहे हो, लेकिन कुछ समय पहले आपने देखा होगा कि आपके साथ के कुछ ऐसे व्यक्ति थे जिनको आपने देखा होगा कि ये स्कूल में पढ़ाई लिखाई में इतने अच्छे नहीं थे, पर किसी ने नेता नगरी की लाइन चुन ली होगी तो हो सकता है वो पार्षद बन गए हों। बहुत सारे ऐसे होंगे जो गांव के प्रधान भी बन गए होंगे, बहुत ऐसे होंगे जो शायद विधायक तक भी पहुंच गए हों, है ना, या अपने क्षेत्र में एक अच्छे नेता बन गए हों। आपने बहुत सारे व्यक्तियों को देखा होगा कि जो ज्यादा पढ़ाई वढ़ाई से उनका ज्यादा मतलब नहीं रहा करता था, लेकिन वो इतना ज्यादा उधम पट्टी भी नहीं किया करते थे, अपने काम में मस्त रहते। तो आपने देखा होगा कि वो व्यापारी वाली लाइन में है और बढ़िया व्यापार से पैसे कमा रहे हैं, ऐसा देखा होगा ना। तो ये सब इनके अंदर की कुछ विशेष बातें थी जो समय के साथ में इनको चीजें मिलती चली गई, तो इन्होंने अपना डेवलप कर लिया। तो यही अभिक्षमता है, ठीक है। इसको अभिरुचि भी कह दिया जाता है, अभिरुचि। ये भी याद रखिएगा कि अभिक्षमता को अभिरुचि भी कह दिया जाता है। यहां पर मैं लिख देता हूं ताकि आप इस पॉइंट को भी समझ पाएं कि अभिक्षमता को कुछ कुछ किताबों में अभिरुचि भी कह दिया जाता है। पर इन दोनों में भी अंतर है दोस्तों। मैंने क्या कहा था कि दो जो पर्यायवाची शब्द हैं उन दोनों का अपना अपना कुछ ना कुछ अस्तित्व होता है और कुछ ऐसी बातें होती हैं जिनसे दोनों एक दूसरे से अलग होते हैं, ठीक है। यदि मैं यहां पर अभि शब्द को हटा दूं तो खाली रुचि जो है, तो रुचि का मतलब होता है, अब हम अभिक्षमता और रुचि में अंतर देखेंगे। देखिए, मान लीजिए कोई एक व्यक्ति है जिसको मुक्केबाजी में रुचि है, मान लीजिए उसको स्विमिंग में रुचि है, स्विमिंग की ओर जाएगा, उसमें लगातार अभ्यास करेगा, अभ्यास करते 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 उसमें प्रवीणता को पालेगा, तो ये दरअसल रुचि है। क्या है? रुचि उसकी किसकी ओर है? तैरने की ओर या स्विमिंग की तरफ, ठीक है। पर ये जो तैरने के लिए वो एक, एक उसके अंदर जो विशिष्ट योग्यता है वो हो जाती है अभिक्षमता, ठीक है। वो क्या हो जाती है? अभिक्षमता। तो दोनों का संबंध तो आपस में निकल पा रहा है, निकल रहा है ना दोनों का संबंध, पर दोनों एक तरीके से अलग हैं। चलिए हम देखते हैं अभिक्षमता और योग्यता में अंतर। अब अभिक्षमता और योग्यता से आप काफी अच्छे से समझ पाएंगे। अभिक्षमता, चलिए इसको देखते हैं, अभिक्षमता, योग्यता और उपलब्धि, उपलब्धि, ठीक है। इनको हम तीनों को समझते हैं कि अभिक्षमता क्या है। सबसे पहले हम देख लेते हैं योग्यता को। योग्यता जो है ये वर्तमान स्थिति को दिखाती है। चलिए एक को और ले लेते हैं, कौशल। चारों चीजों को देखेंगे, ठीक है। चारों चीजों के बाद फिर हम अपने टॉपिक को चालू कर देंगे। टॉपिक तो वैसे चालू हो चुका है, पर यहां पर व्यवहारिक रूप से मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि अभिक्षमता इन सब चीजों से किस तरीके से अलग है। तो सबसे पहले हम योग्यता की बात कर लेते हैं। योग्यता दरअसल किसी व्यक्ति में हो सकती है और योग्यता उसकी वर्तमान स्थिति को दर्शाती है, वर्तमान स्थिति को दर्शाती है। मान लीजिए अभी जैसे अपन ने स्विमिंग की बात की तो दो व्यक्ति हैं, एक है सूरज एक है सूरज और दूसरा है मुकेश। अब सूरज के अंदर तैरने की योग्यता है, मुकेश के अंदर तैरने की योग्यता नहीं है, ठीक है। तो सूरज अभी वर्तमान में गजब का तैर रहा है, लेकिन मुकेश को यदि उचित प्रशिक्षण दिया जाए तो वो हो सकता है सूरज से ज्यादा अच्छा तैरना सीख जाए, है ना। तो ये योग्यता है, योग्यता को विकसित किया जा सकता है, पहली बात। दूसरी बात, ये वर्तमान स्थिति को दर्शाती है, ठीक है। वहीं जब हम अभिक्षमता की बात करते हैं तो अभिक्षमता कोई एक विशेष योग्यता को, कोई एक विशेष योग्यता को प्रशिक्षण दे दिया जाए, ट्रेनिंग दे दी जाए, तो वो उसकी भावी, भावी स्थिति को दर्शाती है कि वो भावी या भविष्य में किस प्रकार से सफल होगा, ठीक है। तो ये भविष्य को दर्शाती है, वर्तमान के साथ साथ में ये केवल योग्यता वर्तमान स्थिति को दर्शाती है। अब यार उपलब्धि क्या है, ये भी आ गया। उपलब्धि का मतलब होता है दोस्तों कि हमने जो अपने पास्ट में या जो भूत में कुछ चीजें की हैं, जिनकी वजह से कुछ चीजें की हैं या कुछ एक तरीके से अचीवमेंट लिए हैं, कुछ अच्छे कार्य किए हैं, उनका वर्तमान स्थिति में एक तरीके से देखा जाए तो प्राप्त हो जाना, उनका जो फल है वो प्राप्त हो जाना जो हमने पहले की थी, तो उनको कहा जाता है उपलब्धि। क्या कहा जाता है? उपलब्धि। ये उपलब्धियां होती हैं, यानी कि जो पुराना समय था या जो हमारा पास्ट था, पास्ट समय में हमने किसी कार्य को बहुत अच्छे से किया तो उसका जो फल प्राप्त हुआ वो हमें उपलब्धि के तौर पर होता है। अब भैया कौशल क्या है? तो कौशल को यदि देखा जाए तो कौशल दरअसल इसको english में बोलते हैं स्किल्स। अब ये जो कौशल है इसको क्या किया जाता है? कौशल को भी बाहर से ही प्राप्त किया जाता है। कहां से किया जाता है? बाहर से प्राप्त किया जाता है। निरंतर इसमें प्रयास किया जाता है। जब निरंतर इसमें प्रयास किया जाता है तो इसमें प्रवीणता को भी हासिल कर लिया जाता है, यानी कि उस चीज में हम पारंगत भी हो जाते हैं, विशिष्ट भी हो जाते हैं। अब आप अगर गौर करेंगे तो टोटल, अगर मैं लास्ट में एक बात कहना चाहूं इसमें, तो आपने देखा कि कहीं ना कहीं बाकी सब चीजें, योग्यता हो, उपलब्धि हो, कौशल हो, रुचि हो, है ना, ये जो चीजें हैं कहीं ना कहीं ये बाहर से आ रही हैं, पर ये जो अभिक्षमता है दरअसल ये अंदर है। अंदर है दूसरी बात, अंदर होने के बाद यानी व्यक्ति के अंदर की बात है और अंदर से ही ये पोषित होती है और विकसित होती है। पोषित भी होगी, विकसित भी होगी। कभी कभार इसको दबा भी दिया जाता है, जैसे एकलव्य के साथ में हो रहा है। एकलव्य की जो अभिक्षमता उसको दबा दिया गया, भैया अंगूठा ही ले लिया, अब क्या कर पाएगा वो। और बाकी जो है उनके संग में पोषित हुई, विकसित हुई, जैसे कि अर्जुन के साथ में और कर्ण के साथ में। तो ये है अभिक्षमता। बाकी सभी चीजें बाहर से आ रही हैं, जैसे योग्यता है, वर्तमान स्थिति है, पर फिर भी बाहर से ही आ रही है। उपलब्धि जो है ये भी बाहर की ही है। कौशल तो बिल्कुल से ही बाहर का है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को अभिक्षमता, योग्यता, उपलब्धि, कौशल, इन सब में अंतर भी मालूम पड़ गया होगा। और सबसे महत्वपूर्ण चीज की अभिक्षमता क्या है इसको भी आप समझ पाए होंगे। english में aptitude इसको हम कहते हैं।
अभिक्षमता को अभिरुचि से बहुत सारी किताबों में बताया गया है, जोड़ा भी गया है। तो अभिक्षमता अभिरुचि एक जैसे इसलिए हो जाते हैं क्योंकि अभिक्षमता के साथ साथ हम रुचि नहीं अभिरुचि कह रहे हैं। तो अभिरुचि का मतलब अभि का मतलब विशेष और रुचि का मतलब तो जो रुचि है, है ना। तो ये आपस में बहुत पास में हो जाते हैं, लेकिन हम अभिक्षमता और रुचि को कहेंगे तब वो अलग अलग होने लगते हैं। ठीक, चलिए अब अपन चालू करते हैं अभिक्षमता की परिभाषाएं। ये हमने जो देखा वो व्यवहारिक रूप से था, लेकिन चूंकि हमको आंसर तो किताबी रूप में लिखना है तो किताब की परिभाषाएं तो हमको जानना जरूरी है। व्यवहारिक रूप से आप समझ गए हैं तो निश्चिंत हो जाइए कि इसको आप बहुत अच्छे से लिख भी पाएंगे। समझना पहले बहुत जरूरी था। विषम बोल रहे हैं, विषम एक व्यक्ति हैं कि अभिक्षमता किसी व्यक्ति के प्रशिक्षण के पश्चात उसके ज्ञान, दक्षता या प्रतिक्रियाओं को सीखने की योग्यता है। देखिए शब्द प्रशिक्षण लग गया। चलिए ऑक्सफोर्ड के अनुसार क्या है, अभिक्षमता ऐसी जन्मजात या अर्जित क्षमताओं और अन्य विशेषताओं का संयोजन है जो किसी विशेष क्षेत्र में प्रवीणता विकसित करने में व्यक्ति की क्षमता का संकेतक मानी जाती है। एक तरीके से कि व्यक्ति को यदि इस क्षेत्र में उतार दिया जाए तो ये इसमें किस हद तक समर्पण कर सकता है और किस हद तक सही कर सकता है और किस हद तक विशिष्ट कर सकता है, ये इसका संकेतक मानी जाती है। यह किसी विशेष क्षेत्र में कौशल अथवा ज्ञान प्राप्त करने की क्षमता या योग्यता को संदर्भित करती है, जिसके आधार पर भविष्य के प्रदर्शनों का अनुमान लगाया जा सकता है। ये आप लोगों ने भी देखा होगा। अब इसको थोड़ा और व्यवहार से एक बार समझ लेते हैं। जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि आपकी क्लास में जब आप स्कूल में रहे हो, अभी तो आप लोग शायद कॉलेज में होंगे, तो कॉलेज में आप लोगों ने देखा होगा कि कोई विशेष एक समस्या आपके सामने आ जाती है। उस समूह, अच्छा वो समस्या जो है वो सभी लोगों की समस्या है, पूरी क्लास की समस्या है, पर उस समस्या में दिक्कत ये है कि उस समस्या में कोई भी नॉर्मल व्यक्ति उठकर उस समस्या को समाप्त नहीं कर सकता, क्योंकि थोड़ा नेता नगरी से जुड़ी हुई समस्या है, तो हर कोई उसमें जा नहीं सकता। उसमें जाने के लिए उसी तरीके का व्यक्ति चाहिए जो स्वयं भी नेता हो, साथ साथ में उसको आसपास में उसकी अच्छी खासी पकड़ हो। तो फिर वो पूरी जो क्लास है वो उम्मीद किसी एक आध दो ऐसे लड़के से कर लेगी कि जो लड़का सबकी नजरों में देखने में उचित तो नहीं लगता, सही तो नहीं लगता, नैतिक तो नहीं लगता, ऐसा लगता है नेता नगरी में है, गुंडागिर्दी कर रहे हैं, ये सब कर रहे हैं, पर वो एक उम्मीद उससे कर लेगी या समझ जाएगी यार इस प्रकार की सिचुएशन से निपटने के लिए तो भैया इन्हीं नेताजी की आवश्यकता है, यही जाएंगे और यही सबसे ज्यादा आगे बात करेंगे और इनसे सामने वाला भी खौफ खाता है, तो इस समस्या को यहां से हटा दिया जाएगा। तो यही अभी क्षमता है। तो यहां पर उन्होंने भविष्य को निर्धारित किया कि हाँ यार ये व्यक्ति इस समस्या से निपट सकता है। क्लियर? ऑक्सफोर्ड के अनुसार हमने देखा।
फ्रीमैन क्या कहते हैं? अभिक्षमता का तात्पर्य गुणों तथा विशेषताओं के एक ऐसे संयोग से होता है जिसमें विशिष्ट ज्ञात तथा संगठित अनुक्रियाओं के कौशल जैसे कि भाषा को बोलने की क्षमता, यांत्रिक कार्य करने की क्षमता आदि का पता लगाया जाता है। अब देखिए, सब में अलग-अलग प्रकार की योग्यताएं होती हैं, इनको नापने के अपने अलग-अलग तरीके हैं। इसके अलावा यदि हम इनकी और बात करें तो बहुत सारी योग्यताएं होंगी, जैसे कि यांत्रिक कार्यों में किसी को भाषा संबंधी बहुत अच्छी विशिष्ट योग्यता होगी, है ना। एक शब्द और आया था, उस पर मैं अभी चर्चा कर लेता हूं। जैसे कि एक था कि यह जन्मजात और अर्जित होती है, ये दोनों ही होती है दोस्तों, लेकिन मुख्यतः इसको जन्मजात ही माना जाता है। इसको जन्मजात मुख्यतः माना जाता है या अधिकतम माना जाता है। मैंने क्या कहा था, जब मैंने शुरुआत में आपको Ethics को पढ़ाना स्टार्ट किया था तो मैंने पहले ही कह दिया था कि इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें आएंगी जहां पर संभवतः, अक्सर, लगभग लगभग इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है। क्योंकि यदि मैंने बोला कि इसको जन्मजात माना जाता है तो आप कहेंगे कि सर अर्जित भी तो हो सकती है, तो बिल्कुल अर्जित भी होती है। देख लीजिए, जैसे मैं कहता हूं सूरज जो एक व्यक्ति है, सूरज जो एक व्यक्ति है, इसके घर में जितने भी व्यक्ति हैं वो सभी के सभी अगर देखे जाए तो कहीं ना कहीं संगीत से जुड़े हुए हैं। तो हो ना हो सूरज जब रात दिन उन्हीं चीजों को देख रहा है, सुन रहा है, समझ रहा है, या जब वो हुआ तो उसके अंदर भी संगीत के प्रति रुचि अपने आप है। ठीक, अब या तो अपने आप है, अब वहीं पर यदि देखा जाए तो जो विकास है, अब विकास के साथ क्या है, विकास भी सूरज के आसपास ही रहा करता है, पर विकास के जो घर है उस घर में संगीतज्ञ कोई नहीं है, पर विकास की अपने अंदर से ऐसी रुचि है कि यार संगीत को जाने समझें, इसमें मजा आता है। तो विकास धीरे धीरे सूरज के पास आने लगा, सूरज के माध्यम से उसके घर का उसको माहौल भी मिलने लगा, और ये भी संगीत के प्रति इसकी भी जो अभिक्षमता है या अभिरुचि है वो प्रकट हो जाती है। तो सूरज के पास जन्मजात थी और ये जो विकास है इसने अर्जित की हुई है, तो ये दोनों हैं, पर अधिकतम मामलों में ऐसा माना जाता है कि जन्मजात होती है। तो ये भी अंतर आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अभिक्षमता। लोक सेवाओं में वह मूल्य जो औपचारिक, अब इनको लोक सेवाओं में कैसे देखते हैं, अपना जो मुख्य उद्देश्य है वो है। तो अभी तो हमने अभिक्षमता को समझ लिया। तो देखिए, लोक सेवाओं में वह मूल्य जो औपचारिक नियम कानून से भिन्न अनौपचारिक या आंतरिक होते हैं। ये औपचारिक नियम कानून से भिन्न है, ये अनौपचारिक होंगे और आंतरिक होंगे। क्लियर? अभिक्षमता किसी व्यक्ति की विशेषताओं का ऐसा संयोजन है जो बताता है कि अगर उसे उचित वातावरण तथा प्रशिक्षण दिया जाए तो वह किसी क्षेत्र विशेष में सफल होने के लिए आवश्यक योग्यताओं तथा दक्षताओं को सीखने की कितनी क्षमता रखता है।
यह किसी क्षेत्र विशेष से संबंधित कौशल को सीखने की या अर्जित क्षमता या ज्ञान और जिनकी जन्मजात क्षमता है। क्लियर? आमतौर पर अभिक्षमता जन्मजात ही होती है, अभी मैंने बताया था आपको, लेकिन वो अर्जित भी हो सकती है। सूरज, सूरज और मुकेश के उदाहरण से समझ गए। अभिक्षमता बुद्धिमत्ता, ज्ञान, समझ, रुचि, कौशल से भिन्न है। ये भिन्न है, इस बात को मैंने शुरुआत में ही आपको बता दिया कि ये किस तरीके से भिन्न है। अभिक्षमता अंदर की बात होती है, बाकी जितनी भी चीजें हैं वो कहीं ना कहीं बाहर से ली जाती हैं। ठीक है, बुद्धिमत्ता, ज्ञान, समझ, रुचि, कौशल, रुचि और कौशल को मैंने बता दिया था। बुद्धिमत्ता, ज्ञान और समझ, अगर बीच में ये और आएंगे तो अपन इन पर चर्चा करेंगे। अभी अपन अभिक्षमता पर फोकस करते हैं। अभिक्षमता अनुभव से सीखे जाने वाली घटना है, यह जन्मजात नहीं होती। अब देखिए, पहला जो कथन था वहां जन्मजात थी, ये जन्मजात नहीं होती, अनुभव से सीखी जाती है। तो यहां पर इसका काट भी हो गया। ठीक है, तो दोनों बातें हो रही हैं, इसीलिए मैंने जानबूझकर इस पॉइंट को शामिल किया। यह प्रत्येक देश, काल, परिवार, समाज, संस्कृति में फलती फूलती रहती है, अर्थात जन्मजात एवं विशिष्ट प्रशिक्षण के द्वारा प्राप्त की जा सकती है। क्लियर? तो दोनों बातें हैं दोस्तों। जैसे लोक सेवक को विशिष्ट प्रशिक्षण के द्वारा, है ना, प्रशासनिक अभिक्षमता विकसित करना, शिक्षक को ट्रेनिंग के द्वारा शिक्षक की तकनीक सिखाई जाती है, मैकेनिक को प्रैक्टिकल के द्वारा तकनीकी प्रशिक्षण सिखाया पढ़ाया जाता है। इस प्रकार विभिन्न अभिक्षमता का विकास होता है। ठीक है, अभिक्षमता व्यक्ति के व्यक्तित्व का वह अंतर्निहित गुण है जो उसे किसी विशेष कार्य के निर्वाह के योग्य भी बनाता है। विभिन्न व्यक्तियों की कार्यप्रणाली, व्यवहार, सीखने की क्षमता, स्थितियों के अनुसार समायोजन आदि को लेकर विभिन्न दिखाई देती हैं। यद्यपि सभी व्यक्तियों में सामान्य बौद्धिक योग्यताएं होती हैं, सभी में होती हैं, फिर भी उनमें कुछ ऐसी विशिष्ट क्षमताएं होती हैं उसे जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में दूसरे से आगे ले जाती हैं। अभी आपने देखा ना कि हमने जो उदाहरण लिए थे जिसमें अर्जुन है, कर्ण है, एकलव्य है, इनके अंदर कुछ विशिष्ट ऐसी क्षमताएं हैं जो अन्य से अगर देखा जाए तो आगे हैं। आगे हैं कि नहीं? दुर्योधन और भीम से कर्ण और अर्जुन निश्चित तौर पर आगे हैं, क्योंकि धनुर्विद्या में वो पारंगत हैं। हो एकलव्य भी सकता था, पर एकलव्य के संग में त्रासदी हो जाती है और एकलव्य वहां से हट जाते हैं। तो हमने तीनों उदाहरणों को देखा तो इनमें कुछ विशिष्ट बात थी, इसे ही अभिक्षमता कहते हैं। किसी व्यक्ति की अभिक्षमता को जानकर भविष्य के द्वारा भविष्य में उसके द्वारा किए जाने वाले कार्य के बारे में पूर्वानुमान लगाया जा सकता है। पूर्वानुमान द्रोणाचार्य जी ने पहले ही लगा दिया था। उन्होंने तो हालांकि घोषणा ही कर दी थी कि तुम विश्व के सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर कहलाओगे।
उनकी इस घोषणा को गलत साबित करने के लिए दो व्यक्ति आते हैं जिनका नाम है एकलव्य और कर्ण, पर किसी ना किसी तरीके से वो उनको हटा देते हैं या अलग कर देते हैं। एक से अंगूठा ले लिया जाता है, एक को सूतपुत्र कह के हटा दिया जाता है। तो उनकी बात सही हो जाती है एक तरीके से, है ना। तो पूर्वानुमान तो लगाया उन्होंने भविष्य का, साथ साथ उन्होंने कर्ण की अभिक्षमता और एकलव्य की अभिक्षमता को देखकर यह भी तो पूर्वानुमान लगाया कि यदि इनको उचित प्रशिक्षण मैंने दे दिया तो ये मेरे ही जो शिष्य हैं उनको ही काट देंगे, है ना। तो ये भी चीज थी। चलिए, अभिक्षमता की आवश्यकता क्यों होती है, अब समझिए। कार्य में पारदर्शिता लाने के लिए, लक्ष्य की प्राप्ति के लिए, अधीनस्थों में विश्वास करने के लिए, जवाब देने के लिए, चहुमुखी विकास के लिए या सुशासन के लिए। इन पांचों चीजों को देखा हमने, किस किस चीज के लिए है? कार्यों में पारदर्शिता लाने के लिए, है ना, लक्ष्य की प्राप्ति के लिए, जैसे कोई लक्ष्य है तो उसको प्राप्त करना है तो अभिक्षमता की आवश्यकता होगी, यानी किसी के अंदर कितना ज्यादा एक तरीके से समर्पण है किसी चीज को लेने के लिए, कितनी एकाग्रता है, तो ये अभिक्षमता पर होगी। अधीनस्थों में विश्वास करने के लिए, बिल्कुल, जवाब देने के लिए और चहुमुखी विकास के सुशासन के लिए, तो ये अभिक्षमता की आवश्यकताएं हैं। अभिक्षमता की थोड़ी विशेषताएं देख लें। किसी व्यक्ति की अभिक्षमता किसी कार्य को करने में उसकी उपयुक्तता को व्यक्त करती है। यह क्षमता अर्जित या जन्मजात हो सकती है। दो हमने वहां पॉइंट देखे थे जहां अर्जित और जन्मजात दोनों को हमने अलग-अलग तरीके से देखा था। यहां पर क्या देख रहे हैं, दोनों हो सकती है, लेकिन जन्मजात अधिकतम होती है। जैसे गीत गाना जन्मजात अभिक्षमता हो सकती है, जबकि कोई इसे प्रशिक्षण के माध्यम से भी प्राप्त कर सकता है। हाँ, ये कह सकते हैं कि जिसके अंदर जन्मजात शायद हो वो ज्यादा अच्छे से निकल पाए, पर इसका कोई मापदंड नहीं होता। ऐसा माना जाता है, अधिकतम मामलों में ऐसा देखा गया है, जिनके अंदर जन्मजात होगी तो वो उस मामले में ज्यादा आगे सफल होंगे या ज्यादा अच्छा परिणाम देंगे, ज्यादा अच्छा प्रवीण हो सकते हैं। अभिक्षमता व्यक्ति के भीतर एक तरह की आंतरिक सामर्थ्य को ही इंगित करती है। किसी व्यक्ति की वर्तमान अभिक्षमता उसके वर्तमान गुणों का एक ऐसा समुच्चय है। समुच्चय का मतलब होता है वर्तमान गुणों का, यानी एक गुण नहीं है, काफी सारे गुण हैं, उसको हम समुच्चय कहते हैं, समूह के रूप में है, तो यहाँ समुच्चय शब्द का प्रयोग किया जाता है, जो उसकी भावी क्षमताओं मतलब कि भविष्य की क्षमताओं की ओर संकेत करता है। यह पर्याप्त वातावरण एवं समुचित प्रशिक्षण मिलने पर किसी विशिष्ट क्षेत्र में भविष्य में किए जाने वाली कार्यप्रणाली को इंगित करती है। ये वही बात है जो अपन ने पहले देख ली थी। इसको कैसे लिखना है वो आप यहाँ पर देख लीजिए।
अभिक्षमता किसी विशेष क्षेत्र में व्यक्ति के कौशल सीखने की क्षमता को दर्शाती है। हमने देखा था कि कौशल क्या है। कौशल एक तरीके से स्किल से मतलब था कि ये बाहर की चीज है, पर उसको सीखने के लिए जो क्षमता चाहिए वो अभिक्षमता है, जो सामर्थ्य चाहिए वही है। अब दो व्यक्ति हैं, मान लीजिए एक सूरज है और एक मुकेश है। अब सूरज का जो मन है, देखिए जैसे सूरज है तो सूरज का जो मन है वो क्रिकेट की तरफ ज्यादा है, और आप सूरज को लगे हो कि जाओ तबला बजाना सीखो। अब सूरज तबला तो बजा रहा है पर ध्यान उसका क्रिकेट पे है, जबकि सूरज को जाना चाहिए क्रिकेट की तरफ। और ये जो मुकेश है इसके साथ में बढ़िया है, इसका तबला में ही शौक है और ये तबला ही बजा रहा है। तो मुकेश तबला में ज्यादा अच्छा कर सकता है सूरज की अपेक्षा, और सूरज जो है वो तबला ही बजा रहा है और देख क्रिकेट को रहा है, तो इसके पास कुछ बचेगा ना, ना क्रिकेट ही अच्छा हो पाएगा ना तबला ही अच्छा हो पाएगा। तो इसके अंदर ज्यादा क्षमता है मुकेश के अंदर, जबकि सूरज के अंदर क्षमता तो है, यानी कि जो योग्यता है वो है तो, लेकिन वो क्रिकेट की तरफ ज्यादा है। आप समझ रहे हैं अंतर? चलिए, तो यह पूर्वानुमान लगाया जा सकता है कि व्यक्ति उपयुक्त वातावरण एवं प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद भविष्य में उस क्षेत्र विशेष को अपने कार्यों में कैसे निष्पादन करेगा। जैसे कि यहां पर पूर्वानुमान लगा लिया जाए कि सूरज और मुकेश दोनों को तबले वाली लाइन में ही निकाल दिया जाए, लेकिन सूरज का जो मन है वो थोड़ा क्रिकेट के प्रति ज्यादा है, तो सूरज तबले में भविष्य में उतना अच्छा नहीं कर सकता जितना अच्छा मुकेश करेगा, क्योंकि मुकेश अपनी पूरी ऊर्जा उसमें लगा देगा और सूरज बेमन से काम करेगा। आगे चलते हैं, अभिक्षमता के प्रकार। अब इनके प्रकार देखे जाएं, एक तो होती है नैतिक अभिक्षमता, सामाजिक अभिक्षमता जिसमें समाज की समझ हो। एक होती है तकनीकी अभिक्षमता, ई प्रशासन यानी इलेक्ट्रॉन, एक तरीके से इलेक्ट्रॉनिक प्रशासन में, ई प्रशासन तो आप लोग जानते हैं, तकनीकी अभिक्षमता है ना, यानी टेक्नोलॉजी वाली जो टेक्नोलॉजी aptitude है वो। शारीरिक अभिक्षमता, शरीर के अंदर जो अभिक्षमता है, कार्य की विशिष्टता हेतु चाहिए। संगठनात्मक अभिक्षमता यानी सामूहिक और बहुपक्षीय कार्य हैं। भावात्मक अभिक्षमता, प्रभावी आचरण सुनिश्चित करने के लिए, यदि भावात्मक अच्छी अभिक्षमता है तो आपको कौन-कौन से आचरण करने चाहिए, ये भाव से ही तो प्रस्तुत होते हैं। बौद्धिक अभिक्षमता, अब दिमाग वाली, तो उसमें क्या होगा, अगर बौद्धिक अभिक्षमता है तो उसमें आपके तर्कसंगत विचार होंगे इस तरीके से। मानसिक अभिक्षमता है तो मानसिक गुणों का समुच्चय। तो इस तरीके की ये जो है वो अभिक्षमताएं होती हैं। और भी अभिक्षमताएं होती हैं, मात्र ये तो दिखाई गई हैं, अभिक्षमताएं बहुत प्रकार की होती हैं, है ना। मोटे मोटे तौर पर ये अभिक्षमताएं होती हैं। अभिक्षमता परीक्षण और परीक्षण की विधियां, दोस्तों इनसे प्रश्न आते हैं, इसको देख लेते हैं। प्रत्याशियों को सीखने की क्षमता को परखने के लिए प्रायः अभिवृत्ति परीक्षण का सहारा लिया जाता है। ठीक है, सामान्य अभिवृत्ति परीक्षण में एक साथ कई क्षेत्रों के लिए अभिवृत्ति का परीक्षण किया जाता है। अभिवृत्ति वही अभिक्षमता है दोस्तों, जैसे C SAT civil service aptitude test, MAT management aptitude test, CAT clerical aptitude test के माध्यम से व्यक्ति की क्षमता को परखा जाता है। ये जो सी सेट होता है ना आपके लिए, ये इसीलिए होता है कि वो आपकी अभिक्षमता को परख पाए, ये जान पाए कि ये व्यक्ति सिविल सर्विस में आने के योग्य है या नहीं है। जब वो ये जान लेते हैं उसी के बाद मेंस में आपको बैठने का मौका मिलता है। चाहे यूपीएससी देख लें, एमपीपीएससी देख लें, चाहे कोई सी भी परीक्षा उठाकर देख लें। पहले ये सी सेट लागू नहीं था। ये सी सेट लागू करने का 2012 के बाद से निर्णय इसीलिए लिया गया है ताकि पहले ही कुछ योग्यताएं जो उनको चाहिए, किनको चाहिए, योग्यताओं की जगह मैं विशिष्ट योग्यताएं कहूंगा, जो उनको चाहिए, किनको, जिनको सिविल सेवक बनाना है। एक तरीके से जो पीएससी को चाहिए, यूपीएससी को चाहिए, तो पहले ही जांच लेती है। उसमें बहुत सारी चीजें आती हैं, आपने देखा होगा मैथ भी आता है उसमें, कहा जाए तो रीजनिंग भी आता है। इन सब चीजों, अब देखिए मैथ उसमें आता है। बहुत सारे जो लड़के हैं वो ये सोचते हैं कि यार मैथ को क्यों दे रहे हैं सी सेट में, हमको वहां पर जाकर जोड़ घटाना थोड़ी ना करना है, हमको वहां कोई सामान थोड़ी ना तोड़ना है शासन प्रशासन में। लेकिन चूंकि एक आदमी से जो सिविल सर्विस में जा रहा है उसको उतनी मैथ तो आनी ही चाहिए और उतने ही क्वेश्चन आते हैं। ऐसा नहीं है कि मैथ का बहुत ज्यादा पोर्शन आ जाता हो। इसी प्रकार रीजनिंग आती है। इन सब चीजों को इसीलिए इसमें शामिल किया गया है। अब देखिए, सिविल सेवा में अभिक्षमता परीक्षण परीक्षा, मुख्य परीक्षा एवं साक्षात्कार के माध्यम से अभ्यर्थी को वर्तमान योग्यता एवं उसकी मनोवृत्ति का परीक्षण किया जाता है कि भविष्य में अच्छे प्रशासक बनने की क्षमता है या नहीं। अभिक्षमता की ये विधियां, ये चार विधियां हैं। विधियां तो बहुत सारी हैं दोस्तों, इन चार विधियों से प्रश्न आता है। एक है रिमोट एसोसिएट टेस्ट, एक है लेकोट स्केल, एक है थर्स्टन स्केल, ये स्केल है दोस्तों। विभेदी अभिक्षमता परीक्षण देखते हैं, remote associate test. Remote associate test ये क्या है, इसका निर्माण जो है वो मेडनिक के द्वारा किया गया। ये सृजनात्मक मापन हेतु उपयोगी है। इसमें 40 एकांश होते हैं एवं तीन तीन शब्द देकर चौथा संबंधित शब्द बताने को कहा जाता है। रीजनिंग में भी आप लोगों ने देखा होगा, 40 एकांश का मतलब होता है, <clears throat> कुछ कुछ बोलते हैं 40 मिनट का होता है ये। इसमें होता क्या है, तीन शब्द दे दिए, तीन कहीं ना कहीं आपस में एक दूसरे से संबंधित होंगे, चौथा अलग होगा। तो इसके माध्यम से आपकी जो अभी क्षमता है उसको नाप लिया जाता है, एक प्रकार से अंदाजा लगाकर कि आप किसी भी चीज में कितने योग्य हो सकते हैं। वो टॉपिक दे देंगे, उसी टॉपिक से संबंधित चीजें आपके पास में आती जाती हैं। लकर्ट स्केल क्या है, यह मनोवैज्ञानिक अभिक्षमता का परीक्षण माला है जो रेटिंग स्केल पर आधारित होता है। इसमें प्रश्नावली के आधार पर निष्कर्ष निकाला जाता है। सामान्यतः इसमें प्रश्न पूछे जाते हैं। यह लकर्ट स्केल।
और थर्स्टन स्केल क्या है? थर्स्टन के द्वारा 1928 में विकसित जो संस्कृति विशेष में अभिक्षमता की मापन करती है, संस्कृति से संबंधित इसका होता है जिसमें मापन करती है। यह बहुस्तरीय मापन स्केल पर आधारित होता है। यह बहुस्तरीय मापन स्केल पर आधारित होता है जिसमें एवरेज निकाला जाता है, औसत, इसमें औसत निकाला जाता है। विभेदी अभिक्षमता परीक्षण डीएटी, व्यक्ति की विभिन्न अभिक्षमताओं में विभेद को व्यक्त करने की पद्धति। जो अभिक्षमता है उनमें विभेद, विभेद का मतलब होता है एक का दूसरे से क्या भेद है, यही होता है विभेद। विभेद को व्यक्त करने की पद्धति। हालांकि विभेद को हम क्या बोलते हैं, हमने जब पूर्वाग्रह को पढ़ा था तो हमने ध्यान दिया था कि पूर्वाग्रह की जो व्यवहारात्मक अभिव्यक्ति होती है, व्यवहार के रूप में जो हम निकालते हैं वही विभेद है। तो जब हम जो अभिक्षमताएं हैं व्यक्ति के अंदर, जब उनको पूरा व्यवहार में ले आते हैं तो वही जो विभेद है उसको जो व्यक्त करने की, वही अभिव्यक्ति जो व्यक्त करने की पद्धति है, यह नियोजन प्रशिक्षण के कार्य में उपयोगी है। जब प्रशिक्षण देते हैं उस समय पर विभेदी अभिक्षमता परीक्षण डीएटी होता है। दोस्तों इनके बारे में यदि देखा जाए तो हम डिटेल में चर्चा कर सकते हैं, लेकिन चूंकि इनको डिटेल में पूछा नहीं जाता है, थोड़ा ही पूछा जाता है। यदि आप लोगों का इसमें ज्यादा मन हो कि ये क्या है क्या नहीं है तो आप लोग गूगल पर सर्च कर सकते हैं, उसमें बहुत अच्छे से इन सभी के बारे में दिया गया है। जितना आपको जानने की अभी आवश्यकता थी उतना मैंने इसमें बता दिया, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। यदि हम इन चारों पर बात करेंगे तो जो पूरी की पूरी क्लास है वो कहीं ना कहीं रुक जाएगी, पर मुख्य जो उद्देश्य है वो पूरी अभिक्षमता के टॉपिक को और सिविल सेवकों के लिए क्या क्या योग्यताएं होनी चाहिए उनके लिए कवर करना है, ठीक है। तो हम अब आगे चलते हैं। अब देखिए, एक अच्छे सिविल सेवक के लिए निम्नलिखित अभिक्षमताएं होनी चाहिए। अब वो कौन-कौन सी अभिक्षमताएं हैं उनको हम देख लेते हैं, ठीक है। सिविल सेवा में निर्णय की संपूर्ण प्रक्रिया, निर्णय की संपूर्ण प्रक्रिया मतलब कि जो सिविल सेवक हैं वो जब किसी चीज में निर्णय करते हैं, निर्णय लेते हैं या निर्णय सुनाते हैं, तब नोटिंग एवं ड्राफ्टिंग के माध्यम से होती है। कागजी कार्रवाइयां जिसमें प्रतिवेदन को लिखना, पढ़ना और समझना भी होता है। यदि शब्द का शुद्ध अर्थ की बजाय अशुद्ध अर्थ समझा जाए या अर्थ का अनर्थ निकाल लिया जाए, अर्थ का अनर्थ निकाल लिया जाए तो यह गलती से देश को भारी नुकसान पहुंच सकता है, समाज को पहुंच सकता है। उस जगह पर जिस जगह पर उन्होंने अपना कार्य किया है उस जगह के लोगों को तो पहुंचेगा ही। अतः जटिल से जटिल कथन कथन और उलझी हुई बातों को सरल तथा पारदर्शी भाषा में लिखने की क्षमता अच्छे सिविल सेवक के लिए आवश्यक है। उदाहरण से समझते हैं क्यों आवश्यक है। दो शब्द हैं, दो शब्दों को आप लोग ध्यान से देखिएगा।
लखन सिंह तोमर गए, मतलब कि कोई लखन सिंह जी हैं, वो तोमर हैं, वो यहाँ से चले गए, इस जगह से चले गए। फिर से सुनिए, लखन सिंह तोमर गए। अब यदि इसमें थोड़ा सा ही डिफरेंट कर दिया जाए, एक लाइन अलग कर दी जाए तो और मर को अलग कर दिया जाए तो क्या होगा, लखन सिंह तो मर गए। मर गए का मतलब है वो ऊपर चले गए, है ना, उनका स्वर्गवास हो गया। तो लखन सिंह तो मर गए, यहाँ तो आपने सीधा मार ही दिया, जबकि वो तो बेचारे यहाँ से गए हैं। अब अगर अपन इस दोनों चीजों को लिख देंगे तो देखिए कितना बड़ा है, अर्थ का अनर्थ हुआ कि नहीं हुआ। एक चीज को और देखते हैं, अर्थात एक सिविल सेवक को लिखने और पढ़ने की अच्छी तरह से समझ होनी चाहिए। आपके लिए hindi एमपीपीएससी में क्यों रखा गया है? hindi और english जो है, english को थोड़ा कम लेकिन hindi को ज्यादा, लेकिन हम जब यूपीएससी में देखते हैं तो वहां भी इसी तरीके से है। तो hindi को इसलिए रखा गया है, वहां पर जो प्रशासनिक शब्दावली आती है, वहां पर जो आप संधि को, समास को, अन्य और भी हैं, संधि समास के अलावा अगर देखे जाएं तो पूरे hindi में जितनी भी व्याकरण है, जैसे पर्यायवाची हो गए, अन्य हो गए, तो इन सब अनेक अनेकार्थी शब्द यानी कि अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, इन सबको इसीलिए रखा गया है क्योंकि आपके पूरे काम लिखित में ज्यादातर होते हैं, है ना। और लिखित में कोई भी काम ऐसा नहीं होना चाहिए कि कुछ लिख दिया और उसका कुछ अर्थ निकल जाए, क्योंकि वो सभी के लिए होता है, पूरे समाज के लिए होगा, पूरे जिले के लिए भी हो सकता है, इसलिए बहुत ध्यान रखा जाता है। एक उदाहरण से और समझते हैं, जैसे कि एक किताब में लिखा हुआ है, रोको मत जाने दो, रोको रोको मत जाने दो, ठीक है। अब इसी को अगर बोल दिया जाए रोको मत जाने दो, तो अगर आप देखेंगे एक में तो यहाँ पर ये जो कोमा लगा है, रोको मत जाने दो, इसका मतलब क्या हुआ, वो कह रहा है रुक जाओ मत जाने दो, और एक में वो कह रहा है नहीं भैया जाने दो, तो दोनों का ही हो गया। तो यहाँ पर किसकी गलती थी, ये कोमा की। इस कोमा की वजह से हम समझ पाए, ये कोमा यहाँ लगा है रोको मत जाने दो, ऊपर वाले में रोको मत जाने दो, एक कोमा यहाँ लगा हुआ है। इन दो कोमा की वजह से समस्या खड़ी हो जाएगी। क्लियर? अच्छा होना चाहिए। आ, एक अच्छे सिविल सेवक से आशा की जाती है कि वह समाज को, एक अच्छे सिविल सेवक से क्या आशा की जाती है कि वो समाज को उचित नेतृत्व दे सके। लोक कल्याणकारी राज्य में जनता को भी प्रशासन में भागीदारी बनाने के लिए एक सिविल सेवक को सक्रिय रूप से उन्हें भागीदारी बनाने का पूर्णतः प्रयास करना चाहिए, जिससे प्रशासन पर जनता का विश्वास बढ़ेगा। साथ ही प्रशासन में पारदर्शिता रहेगी। इसलिए एक लोक सेवक को दक्षता के साथ साथ एक अच्छा संचार संप्रेषण हमेशा करते रहना चाहिए। संचार, कम्युनिकेशन, आपस में बात करते रहना चाहिए। इसके लिए प्रिंट मीडिया, ऑडियो, वीडियो वरिष्ठ जनों से सतत संपर्क में रहना चाहिए। इसी का महत्व देखते हुए सी सेट में अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण क्षमताओं को भी सिलेबस में रखकर प्रश्न पूछे जाते हैं। क्लियर है? सी सेट में आपने देखा होगा इस टॉपिक को। अब आपको समझ में आया होगा कि अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण को क्यों सी सेट में रखा गया है, क्योंकि यह आवश्यकता है कि जब आप बनेंगे तो आपको अपने समाज में अपने वरिष्ठ जनों से, अपने आदमियों से एक संचार के तौर पर एक सही बात करना, अपनी बात को रखना, उनकी बात को समझना आना चाहिए। सिविल सेवक को जटिल परिस्थितियों में समझना, विभिन्न क्षेत्रों के तथ्यों को आपस में जोड़ना, कनेक्टिंग, विश्लेषण करना और, और, और निष्कर्ष पर पहुंचना आदि कार्य करने होते हैं। इसलिए एक सिविल सेवक में उचित तर्क क्षमता होनी चाहिए। जो रीजनिंग है, रीजनिंग में आपने देखा होगा कि बहुत सारी चीजें तर्क के आधार पर होती हैं, सिद्धांत के आधार पर नहीं, तर्क के आधार पर। मतलब ए का अगर एक है तो फिर बी का ये है, तो ये सब तर्क क्षमताओं को दर्शाती हैं। ठीक है, एक सिविल सेवक को आंकड़ों को लिखने एवं समझने का ज्ञान होना चाहिए। वैसे बैंक एवं क्लर्क की तरह लगातार गणित का प्रयोग तो नहीं, नहीं करना होता, फिर भी एक सिविल सेवक को गणित की आधारभूत धारणाओं की समझ होनी चाहिए, जिससे सामान्य गणनाएं करने में उन्हें समस्या ना हो। उनके सभी प्रतिवेदन आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण पर आधारित होते हैं और उन्हें कई प्रतिवेदन पढ़ने, समझने व विश्लेषित करने होते हैं, जिन्हें जटिल से जटिल आंकड़ों में अलग-अलग तरीकों से प्रदर्शित किया जा सके। इसलिए वर्तमान में सी सेट में सामान्य गणित के साथ-साथ आंकड़ों की व्याख्या और विश्लेषण से जुड़े प्रश्न भी पूछे जाते हैं। सोचिए, मान लीजिए कहीं पर भुखमरी ज्यादा है, आपको उस भुखमरी पर ध्यान देना है और आपको ये ध्यान देना है कि ये जो भुखमरी है इसको कैसे कम किया जाए, इस क्षेत्र में ज्यादा है। तो जब आप आंकड़ों को बनाएंगे तो पूरा एक पैराग्राफ आपको बनाना पड़ेगा या आपको बना बनाया पैराग्राफ मिलेगा, वहां पर आप दिमाग लगाएंगे, फिर आप सोचेंगे कि कहाँ पर कितनी वस्तु हमें पहुंचानी है, कहाँ पर क्या समस्याएं हैं, यहाँ पर खेती से जो उत्पादन है वो उतना नहीं हो पा रहा है, कारण क्या है, यहाँ पानी की व्यवस्था नहीं है। तो इन सभी आंकड़ों को बनाने के लिए, प्रस्तुत करने के लिए, स्वयं समझने के लिए मैथ का या रीजनिंग का जो एक नॉर्मल लेवल होता है, है ना, जो एक तरीके से सामान्य अध्ययन होता है, वो आना चाहिए। सिविल सेवक जिसके करियर में कई बार ऐसे मौके आते हैं जब उसे स्पष्ट एवं कठिन निर्णय लेने होते हैं, उन्हें दिन प्रतिदिन अपने कर्मचारियों से लेकर क्षेत्र की जनता की विभिन्न समस्याओं का समाधान करना होता है, जिनके लिए एक सकारात्मक उलझा हुआ दृष्टिकोण आवश्यक है, जैसे सांप्रदायिक दंगों के समय, कर्मचारियों की हड़ताल के समय आदि।
सिविल सेवा हेतु अभिक्षमता एवं उनके प्रशिक्षण के उपाय। एक सिविल सेवक की अभिक्षमता क्षेत्र विशेष की मांग एवं आवश्यकता के अनुसार व्यक्ति में विद्यमान योग्यताएं, क्षमता एवं सहाय सहायता को इंगित करता है और प्रत्येक क्षेत्र के लिए अलग अलग अभिक्षमताएं होती हैं। जैसे एक प्रोफेसर के लिए पढ़ाने की क्षमता एवं कक्षा के अनुशासन को देखना, लिपिक वर्ग के लिए कंप्यूटर को चलाने की गति देखना। एक सिविल सेवा की मांग है कि विद्यार्थी में क्या क्या होना चाहिए? भाषा, ज्ञान, गति, सटीकता का अंतर्वैयक्तिक कौशल, तर्क शक्ति, संचार, संप्रेषण, विश्लेषण एवं समस्या को सुलझाने और निर्णय लेने में बुद्धिमत्ता, स्थितियों के अनुसार तत्काल औचित्य, पूर्ण निर्णय लेने की क्षमता, सामान्य मानसिक योग्यता, गणित की आधारभूत धारणाओं की समझ होना आवश्यक है। ये सभी चीजें हैं और सभी चीजें सीसेट से निकलती हैं। वही aptitude टेस्ट होता है, होता है ना, वो आपकी अभिक्षमता को एक तरीके से इंगित करता है कि कितने आप इसके लायक हैं। देश में सर्वोच्च प्रशासनिक पदों पर आसीन होने वाले उम्मीदवारों में अनुशासन, धैर्य, आत्मविश्वास, मानसिक सजगता, सकारात्मक मनोवृत्ति, समीक्षात्मक दृष्टिकोण, स्पष्ट एवं धार्मिक संप्रेषण, है ना, नेतृत्व क्षमता, संतुलित निर्णय की शक्ति, रुचि संगठन की योग्यता, बौद्धिकता, नैतिकता, ईमानदारी, समस्याओं को समग्र रूप से देखने की प्रवृत्ति, टीम वर्क की योग्यता, नवाचार की क्षमता, सकारात्मक बॉडी लैंग्वेज होना आवश्यक है। एक सिविल सेवक के अंदर कला, संस्कृति पढ़ते हैं ना आप इतिहास में, भौगोलिक स्थिति और उसको प्रभावित करने वाले कारक, देश के संविधान एवं उसके निहित मूल्य, व्यक्तियों के अधिकार, पॉलिटी पढ़ते हैं, कर्तव्य, सरकार की कार्यप्रणाली संविधान में पता पड़ता है, नवीन वैचारिक खोजें, प्रभाव, भारतीय अर्थव्यवस्था की मूलभूत संरचना, नवीन चुनौतियां, प्रभाव जो आप करंट में पढ़ते हैं, नई नीतियां, कल्याणकारी कार्यक्रम जो योजनाएं सरकार चलाती है, से अवगत होने की क्षमता होना आवश्यक है। ये सब आप इसीलिए तो करते हैं ताकि आप उनकी जो वो एक टेस्ट ले रहे हैं उसमें आप सही योग्य हो पाएं, और जब आप उसके योग्य हो जाते हैं, नंबर आपके अच्छे आते हैं, तो आपको आगे कर दिया जाता है, अन्य को हटा दिया जाता है। और फिर आपको जब आप पूरी तरीके से सिविल सेवक बन जाते हैं तो फिर आपका प्रशिक्षण होता है, क्योंकि उन्होंने उन योग्यताओं को चेक कर लिया कि आपके अंदर हैं, आप इसमें विशिष्ट कर सकते हैं। ठीक, एक सिविल सेवा के अध्ययनों में इन क्षमताओं का आकलन साक्षात्कार के माध्यम से विभिन्न क्षेत्रों की अनुभवी, वरिष्ठ, निष्पक्ष, ईमानदार विशेषज्ञों के माध्यम से की जाती है, जिसमें जो अभ्यर्थी खरा उतरता है उनका चयन सिविल सेवा के लिए किया जाता है। उन्हें समुचित प्रशिक्षण एवं कौशल प्रदान कर संबंधित क्षेत्र में कार्य करने हेतु नियुक्त किया जाता है। फिर बाद में नियुक्ति दे दी जाती है कि भैया जाएं आप यहाँ पर संभालें, ट्रेनिंग आपको मिल गई है। वो ट्रेनिंग इसलिए मिली है क्योंकि आपके अंदर कुछ ऐसी अभी क्षमताएं थी जिनको आपने अपने प्रयासों से एक तरीके से सिद्ध करने का प्रयास किया और आपने सिद्ध किया, आपने परीक्षा पास की। हम ट्रेनिंग देते हैं, ट्रेनिंग लीजिए और अपना कार्य करिए। ठीक, पूर्णतः ईमानदारी के साथ। सिविल सेवा के लिए आधारभूत मूल्य योग्यताएं, अब इसको देख लेते हैं। सिविल सेवा के लिए आधारभूत मूल्य वे हैं जो सिविल सेवा के आदर्श लक्षण की ओर बढ़ने में मार्गदर्शन का कार्य करते हैं, जैसे सत्यनिष्ठा, निष्पक्षता, ईमानदारी, सहिष्णुता, राजनैतिक तटस्थता, वस्तुनिष्ठता, सहानुभूति, वंचित वर्गों के प्रति करुणा तथा धर्मनिरपेक्षता जैसे मूल्यों का होना आवश्यक है। अब ये जितनी बातें हैं दोस्तों, ये हमारी अगली क्लास में आएंगी। दो दो करके कराएंगे या तीन तीन करके कराएंगे, वो एक सुविधा के अनुसार होगा। पर अब हम अब जो आगे जो हमारी क्लास होगी वो होगी मुख्यतः सत्यनिष्ठा पर, इंटीग्रिटी पर। ठीक है, एक सफल सिविल सेवक के लिए केवल क्षमता एवं योग्यता का होना ही नहीं, बल्कि बुनियादी मूल्यों से युक्त होना भी आवश्यक है, तभी सफलता प्राप्त होती है। जैसे उसमें सिविल सेवा में चयन होने की अभिक्षमता तो हो, किसी में अभिक्षमता है, परंतु प्रशासनिक मूल्यों से रहित हो, ऐसी स्थिति में वह सिविल सेवा को अपनी आजीविका पूर्ति एवं स्वार्थ पूर्ति का साधन मान लेगा। बहुत सारे लोग मान भी लेते हैं, है ना। प्रशासनिक मूल्य उनके अंदर है नहीं, अभिक्षमता तो है, अभिक्षमता है, पर प्रशासनिक मूल्यों की उन्हें कोई जानकारी नहीं। वहीं दूसरी तरफ यदि उसमें ईमानदारी है, सहिष्णुता है, करुणा है, सत्यनिष्ठा, सहिष्णुता आदि हो, परंतु उसमें सिविल सेवा में चयनित होने की वर्तमान योग्यता ही ना हो, तो ऐसी स्थिति में सिविल सेवक के रूप में कर्तव्य, कर्तव्यों का संपादन वो नहीं कर पाएगा। मूल्य वे कसौटियां या व्यवहार के पैमाने या मापदंड होते हैं जो मूल्य हैं, जो वैल्यूज हैं, जिनके आधार पर अच्छे बुरे, वांछित अवांछित, सही गलत एवं करणीय अकरणीय का निर्णय किया जाता है। इसीलिए मूल्यों को निर्धारित किया जाता है कि इन मूल्यों को आप प्राप्त करें, इन मूल्यों पर खरे उतरें, है ना। इन्हीं मानवीय मूल्यों के अनुसार आचरण करना ही सच्चरित्रता कहलाता है। सिविल सेवा का सबसे बुनियादी मूल्य संवैधानिक मूल्यों के प्रति निष्ठा एवं वचनबद्धता है। के प्रति निष्ठा और वचनबद्धता भारतीय संविधान की प्रस्तावना में इसका वर्णन है। सिविल सेवक को यह चाहिए कि वह भारतीय संविधान के प्रति निष्ठा, संविधान की सर्वोच्चता, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में संविधान का पालन, सभी नागरिकों के हितों एवं मूल्य अधिकारों की रक्षा करना तथा अपने कर्तव्य एवं उत्तरदायित्व का सम्यक रूप से निर्वहन करे। मतलब ये जो पूरी की पूरी बात है वो संविधान से संबंधित है। एक बार और पढ़ लेते हैं, अच्छे से समझ में आएगा। सिविल सेवा का सबसे बुनियादी और मूल्य संवैधानिक मूल्यों के प्रति निष्ठा और वचनबद्धता है। जैसे मैंने शुरुआत में बताया था आपको कि सत्य निष्ठा, है ना। यहाँ पर सत्यनिष्ठा को नहीं किया, लेकिन ये निष्ठा दरअसल सत्यनिष्ठा को ही बता रही है। और जो वचनबद्धता, जो बोल दिया तो बोल दिया, उसको करना है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में इसका वर्णन है। सिविल सेवक को यह चाहिए कि वह भारतीय संविधान के प्रति निष्ठा, संविधान की सर्वोच्चता, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में संविधान का पालन, सभी नागरिकों के हितों एवं मूल्य अधिकारों की रक्षा करना तथा अपने कर्तव्य एवं उत्तरदायित्व का सम्यक रूप से निर्वहन करना। ठीक, चलिए दोस्तों, तो आज की जो अपनी क्लास थी उसको अपन यहाँ पर समाप्त करते हैं। उम्मीद है आप अभिक्षमता को समझ पाए होंगे और एक लोक सेवक के अंदर क्या-क्या मूलभूत योग्यताएं होनी चाहिए इनको भी आप समझ पाएंगे। अब जो हमारी आगे क्लास होगी वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूं। जो अब हमारी आगे क्लास होगी वो क्लास होगी दोस्तों सत्यनिष्ठा पर। सत्यनिष्ठा के साथ में हम एक आध दो टॉपिक और ले लेंगे, वो देखा जाएगा कि कौन-कौन से टॉपिक हैं। जैसे कि या तो सत्यनिष्ठा होगी तो वस्तुनिष्ठता हो जाएगी, या अन्य भी जो भी मैंने आपको बताए थे, जैसे कि तटस्थता हो गई, वस्तुनिष्ठता हो गई, समानुभूति हो गई, सहानुभूति हो गई, सहिष्णुता हो गया, करुणा और दया हो गया, अनामिकता हो गया, सुचिता हो गया, बहुत सारी चीजें हैं। अभी तो कुछ मैंने आपको बताई नहीं है और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो व्यक्ति के अंदर होनी चाहिए। पर यहां से आप लोग बताइएगा कमेंट करके कि आप मैं अभिक्षमता को समझ पाए हैं या नहीं। बाकी अगर आप अभिक्षमता को अच्छे से समझ पाए होंगे तो फिर आप आगे का भी समझ पाए होंगे अच्छे से कि क्या योग्यताएं होनी चाहिए, क्या योग्यताएं होनी चाहिए। हालांकि ये नॉर्मल सी बात है और ये आदमी समझ लेता है, पर पूरी तरीके से वो पूरे जीवन भर भी नहीं समझ पाता। क्यों नहीं समझ पाता, इसको हम अगली क्लास में देखेंगे। ठीक है, नमस्कार, मिलते हैं अगली क्लास में।